Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। हाल ही में केंद्र सरकार ने देश के किसानों के लिए एक नई पहल की शुरुआत की है और इस पहल का नाम है one nation one fertilizer योजना। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, ये योजना fertilizer से संबंधित है, तो ये किसानों से संबंधित योजना है। तो आइए आज हम इसी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। देश के हर किसान को उसके हक की सुविधाएं मिलें और हर योजना तक किसान की पहुंच हो, इसके लिए केंद्र सरकार तमाम प्रयत्न करती रहती है। अक्सर हमें फसलों में डाले जाने वाले यूरिया डीएपी की कालाबाजारी देखने को मिलती है। ज़रूरतमंद किसानों तक सब्सिडी वाला खाद पहुंच ही नहीं पाता। ऐसे में हाल ही में केंद्र सरकार ने देश में one nation one fertilizer व्यवस्था लागू करने का निर्णय लिया है। तो चलिए इस योजना के बारे में हम विस्तार से बात करते हैं। देश भर में प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना नाम से एक उर्वरक सब्सिडी योजना है। इस योजना के अंतर्गत 2 अक्टूबर 2022 से One Nation One Fertilizer योजना लागू की जा रही है। इस योजना के अंतर्गत Bharat में यानी कि पूरे देश भर में एक ही brand name से Bharat Brand name के अंतर्गत सारे fertilizer बेचे जाएंगे। जितने भी सब्सिडी वाले fertilizer हैं वो सारे fertilizer Bharat Brand name से ही बेचे जाएंगे। इसके साथ ही सरकार की जो उर्वरक सब्सिडी योजना है उसका नाम भी बदल दिया गया है और उसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना कर दिया गया है। देश में एक ब्रांड Bharat नाम से प्रचलित होगा, इसका क्या महत्व है, आइए अब हम जानते हैं। योजना के अनुसार निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र की जितनी भी fertilizer कंपनियां होंगी उन्हें अपने ब्रांड का नाम Bharat ही रखना होगा। एक ही ब्रांड के नाम से सारे सब्सिडी वाले उर्वरक बेचे जाएंगे। जिस बैग पर यह उर्वरक होंगे उस बैग पर प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना का logo भी होगा। इसके लागू होने के साथ ही bharat urea, Bharat डीएपी, भारतीय एमओपी और Bharat एनपीके यूरिया, डीएपी, एमओपी और एनपीके आदि जैसे एकल ब्रांड नाम के तहत बाज़ारों में ये fertilizer उपलब्ध होंगे।
इस योजना से अनेक लाभ भी होने वाले हैं, जैसे कि इसका नाम Bharat होगा, पूरे भारतवर्ष में एक ही brand name से इसको बेचा जाएगा। तो ये जो fertilizer है उनकी क्रॉस आवाजाही को रोककर माल ढुलाई शुल्क कम हो जाएगा और इससे इसका माल ढुलाई शुल्क कम करने में ये मदद मिलेगी। इसके साथ ही जो fertilizer की कमी देश भर में देखने को मिलती है वो भी कम होगी और जो ब्रांड वॉर चलती रहती है वो भी कम हो जाएगी। अब ये कैसे होगा, इसको एक उदाहरण से हम समझते हैं। जैसे कि एक प्रदेश का fertilizer विक्रेता जो है एक ब्रांड को ले जाकर दूसरे स्टेट में बेचता है और दूसरे उर्वरक जो समान रूप से अच्छे हैं और उस प्रदेश में ही बने हुए हैं वहाँ पर वो बिक ही नहीं पाते, क्योंकि दूसरे प्रदेश के fertilizer जो हैं उनकी मार्केटिंग अच्छी है। इससे बाकी अच्छे fertilizer जो होते हैं वो खरीदे नहीं जाते हैं, जिससे अन्य विक्रेताओं को बहुत बड़ा नुकसान होता है। क्षेत्र में बिना किसी कारण के इन ब्रांड्स की मांग बढ़ने से आपूर्ति नहीं होती है और तो और लोग समान होने पर भी एक अलग ब्रांड का उर्वरक लेना पसंद नहीं करते हैं। इससे fertilizer की ब्रांड वॉर हो जाती है, fertilizer की कमी हो जाती है, स्थानीय निर्माताओं को नुकसान होता है और ऑन एंड ऑफ ये चीज़ें चलती ही रहती हैं। इसके साथ ही सरकार उर्वरक उत्पादों पर भारी सब्सिडी देती है जो कि अधिकतम खुदरा मूल्य से अधिक होता है। योजना के तहत जो सब्सिडी युक्त बोरियां होंगी उन पर सब्सिडी योजना का भी उल्लेख किया जाएगा कि इस योजना के अंतर्गत ये बोरियां आपको दी जा रही हैं। तो अंत में मैं आपको संक्षिप्त में बता दूं कि ये योजना fertilizer से रिलेटेड है और सारे सब्सिडी वाले fertilizer को एक brand name दिया जाएगा। हर तरह का fertilizer जो होगा उसके आगे Bharat नाम होगा। जितने भी fertilizer की पैकेट्स होंगे उनका एक रंग रूप और एक तरह का वो हर स्टेट में दिखेगा, जिससे ये सारी समस्याएं समाप्त होगी। इसी के साथ ही आज का टॉपिक मैं समाप्त करती हूँ। कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.